हेलो दोस्तों, नमस्ते, सुप्रभात, जय Shri Krishna, Radhe Radhe, my soul family, my viewers, my subscribers, God bless you. आप सब स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे, अपने लाइफ में आगे बढ़ रहे होंगे। डियर, अभी का जो वीडियो है ये आपके पार्टनर की ट्रू फीलिंग्स, उनकी करंट एनर्जी है, उनका मैसेज आपके लिए है। तो चलिए पॉजिटिव हो जाइए और अपने पर्सन के बारे में सोचिए, ठीक है, क्या वो कहना चाहते हैं। अगर आप कांटेक्ट में हो या फिर नो कांटेक्ट में, कोई भी सिचुएशन में हो इस वक्त आप, तो इस वक्त सिर्फ आपको पॉजिटिव रहना है और अपने पर्सन के बारे में सोचना है कि उनके दिल और दिमाग में क्या कुछ चल रहा है, वो आपसे क्या छुपा रहे हैं। तो चलिए पॉजिटिव हो जाइए और अपने पर्सन के बारे में सोचिए, ठीक है। क्या वो मैसेज देना चाहते हैं, उनकी ट्रू इंटेंशन क्या है, डीप फीलिंग्स क्या है, उनके मन में क्या दबी हुई भावनाएँ हैं आपको लेकर। तो चलिए पॉजिटिव हो जाइए। एंजल्स गाइड करें, डिवाइन गाइड करेंगे, ऑल आर्कएंजल्स गाइड करेंगे, दिव्य शक्ति गाइड करेंगे, कृष्ण गोविंद गाइड करेंगे, राधा रानी गाइड करेंगे। क्या अगला message universe, divine angels, Krishna Govind Radha Rani guide करेंगे, कृष्ण गोविंद गाइड करेंगे, राधा रानी गाइड करेंगे, ऑल आर्कएंजल्स गाइड करेंगे, दिव्य शक्ति गाइड करेंगे, एंजल्स गाइड करेंगे, डिवाइन गाइड करेंगे, ऑल आर्कएंजल्स गाइड, दिव्य शक्ति गाइड। मेरे व्यूअर्स के पार्टनर की ट्रू फीलिंग्स क्या है, क्या वो छुपा रहे हैं, उनकी ट्रू इंटेंशन क्या है, डीप फीलिंग्स क्या है, एंजल्स गाइड करेंगे, ऑल आर्कएंजल्स गाइड करेंगे, दिव्य शक्ति गाइड करेंगे, कृष्ण गोविंद गाइड करेंगे, ऑल आर्कएंजल्स मास्टर गाइड करेंगे, अर्थ मदर गाइड करेंगे, ऑल आर्कएंजल्स गाइड करेंगे, दिव्य शक्ति गाइड करेंगे। देखिए सबसे बड़ी सिचुएशन यहाँ पे ये है कि आप शायद उन पर विश्वास नहीं कर रहे हो, उनकी चाहत पर, उनकी फीलिंग्स पर आप उन पर विश्वास नहीं कर रहे हो, ठीक है। और इस वजह से ये पर्सन कहीं ना कहीं खुद को बहुत कमजोर फील कर रहे हैं, बहुत टूटा हुआ फील कर रहे हैं, क्योंकि ये कहीं ना कहीं अपने लाइफ में बहुत ही स्टक है, परेशान है। सिचुएशन कुछ ऐसी है कि जहाँ सिर्फ आपको स्पाई तो कर रहे हैं लेकिन आपसे शायद ये बात नहीं कर पा रहे हैं, और अगर आपसे कांटेक्ट भी कर रहे हैं तो कहीं ना कहीं डियर ये पर्सन अभी भी परेशान मुझे दिख रहे हैं, क्योंकि कहीं ना कहीं आपके मन में कुछ उनको लेकर कुछ ऐसे थॉट्स हैं, तो वो थॉट जो है ना उनको हर्ट कर रही है, ठीक है, वो हर्ट कर रही है आपके थॉट्स, आपके विचार, आपके आओ, आपके भाव। कुछ ना कुछ इनके लाइफ में कुछ ऐसा हो रहा है, कुछ सिचुएशन लीगल इश्यू है, कुछ सिचुएशन ही इनकी अच्छी नहीं चल रही, तो कहीं ना कहीं ये पर्सन खुद को बहुत कमजोर फील कर रहे हैं, टूटा हुआ फील कर रहे हैं। और शायद अगर आप उन पर बिलीव नहीं कर पा रहे हो तो ये आपको कहना चाहते हैं कि आप उन पर विश्वास कर लो, ठीक है। चाहत बहुत बढ़ रही, आपसे मिलना चाहते हैं, ठीक है। रात और दिन एक ही बात को सोचते हैं और एक्शन ये कम लेते हैं डियर, ठीक है। तो ये पर्सन डिसीजन नहीं ले पा रहे हैं मैरिज से रिलेटेड, कमिटमेंट से रिलेटेड, लेकिन ये कह रहे हैं कि बहुत जल्द आपको लेकर ये डिसीजन लेंगे। लेकिन हो सकता है आपकी तरफ ये कॉल मैसेज कर भी रहे हो, बात भी हो रही हो, या फिर आप लोग को मुलाकात भी हो रही हो, बट फिर भी ये पर्सन आपकी तरफ लगातार बात करने की कोशिश कर रहे हैं। अगर जो आपसे बात नहीं कर रहे हैं तो लगातार ये कम्युनिकेशन करने की कोशिश कर रहे हैं, ये ट्रैवल करना चाहते हैं और आपसे मिलने आना चाहते हैं। कुछ सपने आपको लेकर आपके पर्सन को आ रहे हैं, जो सपने देखकर कहीं ना कहीं उन्हें कुछ इस रिश्ते का और आपकी जो कीमत, आपका जो अमूल्य प्यार है, जो रिश्ता आपने दिया है, वो बहुत ही खूबसूरत इस वक्त फील कर रहे हैं। तो डियर मुझे लग रहा है कि अगर आप सेवन चक्र का मेडिटेशन कर रहे हो तो कहीं ना कहीं आपकी हीलिंग हुई है। You are my angel देखिए डियर आपके, मैंने कहा क्या, ये पर्सन अभी जिस सिचुएशन में है, बहुत ही स्टक है और बहुत ही परेशान है ये। ठीक है? ये डिसीज़न नहीं ले पा रहा। अगर इनकी मैरिज है, अपने लाइफ ये मैरिड लाइफ में है, या फिर इनकी फैमिली है, या इनके पेरेंट्स है, डियर ये पर्सन एक परसेंट भी कहा जाए तो ये खुश नहीं है। लाइफ को कॉम्प्रोमाइज कर कर ये जी रहे हैं। शायद आपने इग्नोर किया है, ठीक है? मेरे व्यूवर्स ने कहीं ना कहीं कुछ ऐसी बातें हुई, ठीक है, या फिर कोई ऐसे सिचुएशन आए जहाँ ये पर्सन आपको विश्वास दिलाना चाह रहे और शायद आपको बिलीव ना हो रहा हो, या फिर आप उनको इग्नोर करें, या फिर उनका कॉल मैसेज रिसीव नहीं कर रहे हो, या फिर कॉल मैसेज रिसीव करो तो हंड्रेड परसेंट कुछ ना कुछ ऐसी बातें हुई है जहाँ ये पर्सन थोड़ा दुखी परेशान है और ये करें ये लाइफ में कहीं से इनको खुशी ही नहीं मिल पा रही है। और लीगल इशू से ये परेशान है, ठीक है, हो सकता है डाइवोर्स की एनर्जी और प्रॉपर्टी से रिलेटेड हो, कुछ ना कुछ उनके लाइफ में लीगल इशू भी चल रहा है जहाँ ये और ही परेशान है डियर। हर सिचुएशन में देखा जाए तो ये पर्सन परेशान ही परेशान दिख रहे हैं और ये कहना चाहते हैं मैं बिल्कुल खुश नहीं हूँ, और आप पर उन्हें नाज होता है, गर्व होता है कि आपने उन्हें सच्चा प्यार दिया, ट्रू लव का एहसास दिलाया, आपने उनको बदला, ठीक है। ये आपको कहना चाहते हैं आप अपना केयर कीजिए, अपना ध्यान रखिए और स्ट्रांग रहिए। ये आपको अभी ख्याल रखना चाहते हैं और ये आपसे मिलने आना चाहते हैं डियर, लेकिन आप उनको समझें, उनको जाने इनके अंदर क्या कुछ चल रहा है, ठीक है। सिचुएशन जो भी था पास्ट में आपके साथ, इनको वो चीज नहीं करना चाहिए था जो इन्होंने किया। एक वक्त था कि आप खुश नहीं थे, ठीक है, आप अब बैलेंस में आ रहे हो, लेकिन मेरे व्यूवर्स मैं कहना चाहूँगी बहुत के पार्टनर अवेकनिंग से गुजर रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पे थोड़ा प्रोसेस है, ये थोड़ा बैलेंस कर रहे हैं, कर्मा है तो अवेकनिंग से गुजर रहे हैं। ड्रीम के थ्रू कहीं ना कहीं इन्हें गाइडेंस दी जा रही है, जजमेंट चल रहा है, इनको आपके बारे में कुछ ऐसे चीज बताए जा रहे हैं, ये सोते हैं जागते हैं और आपके बारे में ही सोच रहे हैं, इस रिश्ते के बारे में ही सोच रहे हैं और यह खुश नहीं है। अगर कमिटमेंट से रिलेटेड आप चिंतित हो, ये कहना चाहते हैं कि ये कमिटमेंट देंगे, आप टेंशन मत लो, इनको वक्त दो, ठीक है, इनको वक्त दो। और ये कहना चाहते हैं कि आपके साथ बहुत खुश है, आपके साथ पूरी लाइफ जीना चाहते हैं, लेकिन इस वक्त जिस सिचुएशन में है ये खुश नहीं है, ठीक है, चाहे वो थर्ड पार्टी हो, पेरेंट्स हो, फैमिली हो, या अपनी लाइफ में जो भी सिचुएशन चल रही हो, ये खुश नहीं है और ये आपके साथ खुश रहना चाहते हैं। और यहाँ सोलमेट की एनर्जी आई, तो हो सकता है डियर ये पर्सन आपके सोलमेट हो, ये कहना चाहते हैं, उन्हें एहसास है इस रिश्ते का, लेकिन शायद आप जानते हुए भी इनको इग्नोर कर रहे हो, क्योंकि आप बैलेंस में कम, कम से कम आप तो बैलेंस में आ चुके हो डियर। अवेयरनेस देखिए डियर, करियर से रिलेटेड ये बहुत चिंतित है, लेकिन कहीं ना कहीं मेरे व्यूवर्स आपके लाइफ में मुझे लग रहा है यहाँ पे कि अवेयरनेस की आपके रास्ते खुलने लगे हैं, या फिर करियर से रिलेटेड आप लोग की लाइफ में कुछ अच्छा होने वाला है, या फिर आपके पर्सन आपसे कुछ शेयर करना चाहते हैं फाइनेंस को लेकर, करियर को लेकर, जॉब को लेकर, या फिर एक नई जॉब मतलब आप इनके साथ काम करो, इस तरह इनकी थिंकिंग है कि आप दोनों मिलकर कुछ काम कर सकते हो फ्यूचर में, ताकि आप दोनों एक साथ रह सको, ठीक है? और ये फाइट भी कर रहे हैं ठीक है ना? करियर को लेकर, बिज़नेस को लेकर, अपने लाइफ में जो भी प्रॉब्लम्स है, सिचुएशन है, उससे ये बहुत ज़्यादा फाइट कर रहे हैं, जहाँ ये खुश बिल्कुल नहीं है और आपके लिए भी आने वाले टाइम में ये फाइट करना चाहते हैं, लेकिन करियर को लेकर ये चिंतित हैं, फाइनेंस को लेकर चिंतित हैं और कहीं ना कहीं एक स्टेबल लाइफ के लिए ये बहुत ज्यादा सोच रहे हैं, प्लानिंग कर रहे हैं, लेकिन इनके लाइफ में सक्सेस नहीं मिल रहा डियर, और खुद से फाइट कर रहे हैं। आपके रिश्ते को लेकर फाइट करें कि आपको उन्होंने जस्टिस क्यों नहीं दिया, उन्होंने ऐसी गलतियाँ क्यों की, ये खुद ही गिल्ट में है, पछतावे में है, दर्द में है, सेपरेशन में है। और कहना चाहते जो तू मेरा हमदर्द है। देखिए डियर, एंजल होते ही हमदर्द, तो कहीं ना कहीं इस पर्सन को अंदर से दर्द है कि जितना आपने इनको हील किया है, जितना आप इनको सपोर्ट करते रहे हो, शायद ही इन्हें कोई सपोर्ट किया हो। हो सकता है इनकी मदर हो, मदर के मदर के अलावा एक आप हो जो इन्हों, इन्हों, इन, इन, इन्होंने आपसे वो प्यार पाया, तो कहीं ना कहीं आपसे जो सच्चा प्यार मिला, ट्रू लव मिला, शायद ही इनको कहीं किसी और से मिला हो। माँ के बाद आपका प्यार जो मिला, यहाँ माँ से आपका कंपेयर भी किया जा रहा है। और जॉय कहीं ना कहीं देखिए डियर, कुछ तो जॉय आपके लाइफ में आ रहा है, अवेयरनेस को लेकर आ रहा है, आपके पार्टनर को लेकर आ रहा है, आप उनको समझोगे, क्योंकि अगर आपने बैलेंस कर लिया है तो कहीं ना कहीं आप उनकी फीलिंग को समझ, लेकिन खुद ऊपर आप कंट्रोल कर रहे हो। चाहत आपकी भी, आप भी <clears throat> आप भी उनको गले लगाना चाहते हो, प्यार करना चाहते हो, लेकिन कहीं ना कहीं आपने खुद को थोड़ा कंट्रोल जरूर किया है डियर। ये कह रहे हैं I am sorry, मैं सॉरी फील कर रहे हैं, ठीक है, आपका दिल दुखाकर, आपकी बात ना मानकर, हो सकता है कभी आपने गिड़गिड़ाया हो, माफी मांगा हो, अगर ये लाइफ से चले गए, आपने बार बार कॉल मैसेज किया हो, आपको इन्होंने इग्नोर किया हो, तो इस पर्सन के अंदर वो गिल्ट और पछतावा है। इनके लाइफ से खुशियां यानी जॉय आपके बगैर है ही नहीं डियर, ठीक है। आप जब तक इनको नहीं मिलोगे लाइफ में जॉय नहीं आएगी, ठीक है। और ये खुद से फाइट करें, ये फाइट इनको अब बर्दाश्त नहीं हो रहा है डियर, जहां ये पर्सन बिल्कुल खुश नहीं। अगर मैरिड लाइफ मैंने क्या बोला, अभी भी ये जगल कर रहे हैं डियर। सिचुएशन ऐसा है कि ना आपके तरफ बैलेंस कर पा रहे हैं, ना ही थर्ड पार्टी की तरफ बैलेंस कर पा रहे हैं। और कुछ कुछ लोग टॉक्सिक रिलेशनशिप में हैं जहां लीगल इश्यू से गुजर रहे हैं, ठीक है। तो ये पर्सन खुद अपने लाइफ में परेशान है और आपको भी जस्टिस देना चाहते हैं। देखिए डियर, मुझे जो एनर्जी जो मिल रही है, किसी के पार्टनर मैरिड है, ठीक है, और थर्ड पार्टी से लीगल इशू चल रहा हो या फिर ना चल रहा हो, लेकिन कहीं ना कहीं जो एनर्जी मुझे इंट्यूशन बोल रहा है और कुछ ना कुछ ऐसा मुझे डिवाइन की तरफ से कनेक्शन मिल रहा है, तो आपके पार्टनर को कहीं ना कहीं थर्ड पार्टी को लेकर भी कुछ पता चला है डियर। वो कहीं ना कहीं फ्लर्टिंग करना, टाइम पास करना, किसी के साथ एंगेज होना, तो कहीं ना कहीं इस पर्सन, आपके पर्सन को भी दिल दुखा, हार्ट ब्रेक हुआ, पेन हुआ है, और रिश्ते को ये दोनों मिलकर कहीं ना कहीं एक फाइट कर रहे हैं, डिस्टेंस मेंटेन कर रहे हैं, लीगल इशू तक गुजर रहे हैं। तो कोई थर्ड पार्टी ऐसा भी है जो कहीं ना कहीं आपके पार्टनर के अलावा भी ये कहीं इंगेज है, तो थर्ड पार्टी की कुछ सच्चाई सामने आ रही होगी डियर।
यहाँ पे आपके पार्टनर दिल से चाहते हैं एक न्यू स्टार्ट, बहुत ही पैशनेट है आपके लिए, रोमांस, रोमांस को लेकर बहुत आपके साथ एक रोमांस भरा टाइम स्पेंड करना चाहते हैं, गले लगाना चाहते हैं, टच करना चाहते हैं, बाहों में लेना चाहते हैं। अगर आपने कभी उनके सीने पे सर रखा होगा और बहुत सारा प्यार किया होगा तो ये पर्सन उस पल को, उस समय को वो फील करते हुए नजर आ रहे हैं। कभी भी आपने उनके सीने पे सर रखा होगा, गले लगाया होगा, उनको टच किया होगा, बाहों में लिया होगा, तो ये पर्सन उस पल को याद करें, वही पल वही बाहों में आपको भरकर प्यार करना चाहते हैं और एक न्यू फ्रेश स्टार्ट चाह रहे हैं। इनको हीलिंग चाहिए, आपका सपोर्ट चाहिए। ये आपके लिए बहुत ही पैशनेट। पेरेंट्स जो पेरेंट्स बिल्कुल नहीं मान रहे, लेकिन आपके लिए फाइट कर रहे हैं। शायद जिस सिचुएशन में है आपसे कोई बात शेयर ना कर रहे हो डियर, अलग बात है, जिनसे शेयर कर रहे हैं तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन ये आपके लिए फाइट कर रहे हैं डियर। गले लगाना चाहते हैं, काश तुम जोर से गले लगाकर कह दो पागल मैं तो तुम्हारा ही हूं। आपको गले लगाना चाहते हैं। और देखिए डियर, इनको मतलब गले लगाने का मतलब है कि इन्हों, इन्हें लग रहा है कि डियर कि कहीं आपको किसी और ने मना तो नहीं लिया, आप कहीं और तो इंगेज नहीं हुए, आपको हो सकता है ऑनलाइन देखते हो, मतलब आप इनको भाव नहीं दे रहे तो इनके मन में शक पनप रहा है डियर, ठीक है, कि आप किसी और के तो नहीं हो गए हो। डाउट क्लियर करना चाहते, ये प्यार हमेशा रहेगा, इस प्यार से कोई आप दोनों का प्यार को कोई नहीं छीन सकता, ये कहना चाहते। और आप उनकी लाइफ की खुशी हो, उनकी हैप्पीनेस हो, जॉय हो, अबंडेंस हो, और उनके लिए आप लकी चैम्प हो, ठीक है। You are my other half, आप उनके काउंटर पार्ट हो, उनके शरीर का एक अंग हो, उन्हें महसूस होता है। और ये महसूस कर कर ये पर्सन खुद को पीस और शांति महसूस करते हैं। लेकिन इस वक्त ये पर्सन कहीं ना कहीं आपसे मिलने की भी तमन्ना रखते हैं, लेकिन जिस सिचुएशन में ये पर्सन है आपको इस वक्त सॉरी फील कर रहे हैं, बहुत पैशनेट फील कर रहे हैं और ये पर्सन आपकी तरफ आना भी चाहते हैं, लेकिन डियर कहीं ना कहीं ये बैलेंस कर रहे हैं अपने लाइफ में। मैरिज से रिलेटेड कहीं ना कहीं ये आपको कमिटमेंट देंगे, लेकिन ये आपको समझा देंगे, क्योंकि अभी जिस एनर्जी में है ये पर्सन ना आपकी तरफ बैलेंस कर पा रहे हैं ना थर्ड पार्टी के बैलेंस कर पा रहे हैं। यहाँ पे सीधे निकलना चाहते हैं और आपकी तरफ बढ़ना चाहते हैं, लेकिन आपको यहाँ बिल्कुल पॉजिटिव रहना। उनको लग रहा है कि आप बदल गए हो, अगर आप बदल गए तो इनकी लाइफ ही बदल जाएगी, क्योंकि आप उनकी सपोर्ट सिस्टम हो, आप उनकी काउंटर पार्ट हो, आप उनकी पीस और शांति हो, आपको ये खोना बिल्कुल नहीं चाहते हैं। बस ये कह रहे हैं कि ठीक है, जो भी हुआ पास्ट में मुझसे गलतियां हुई, मतलब जो भी गलतियां हैं उसके लिए माफी मांगना चाहते हैं, सॉरी फील कर रहे हैं, लेकिन आप उन पर विश्वास नहीं कर पा रहे। इस बात का उनको पेन है, दर्द है। हो सकता है डियर कि आप लोग पर्सन लगातार कांटेक्ट में भी हो सकता है एक दो दिन एब्सेंट हो जा रहे, लेकिन इस वक्त इनके लाइफ में परेशानियां चल रही है डियर। इनके मतलब मेंटली बहुत, यहाँ पे मैं देख पा रही हूँ मेंटली बहुत परेशान है। कुछ के लिए आप भी वर्क, आप भी परेशान हो सकते हो। यहाँ पे परेशान तो है, लेकिन आप उनकी एंजल हो, यानी कि आप उनकी हीलर हो, तो आपसे कांटेक्ट करना चाहते हैं, खुद को हील करना चाहते हैं।
और पीस और शांति चाहते हैं ताकि अपने लाइफ में बैलेंस बना सकें और सही डिसीज़न ले सके। देखिए डियर, फैमिली प्रॉब्लम तो है, पेरेंट्स इशू आ चुकी है और कुछ भी हो ये तो ज़रूर है डियर कि आज बैलेंस कर रहे हैं, लेकिन लाइफ पार्टनर आपको ही बनाना चाहते हैं। देखिए मन तो इनका बिल्कुल खुश नहीं है, लेकिन कुछ वक्त को, कुछ समय को याद कर कर बिताए हुए पल को थोड़ा सा जी लेते हैं, खुश हो जाते हैं, लेकिन आपको जॉय देना चाहते हैं, आपको अबंडेंस देना चाहते हैं, लाइफ की हर खुशी आपको देना चाहते हैं। देखिए हैंडल नहीं कर पा रहे हैं सिचुएशन में थोड़ा, लेकिन ये डिसीज़न लेना चाहते हैं, आपको कमिटमेंट देना चाहते हैं। ठीक है, आप उनकी सोलमेट हो, लेकिन कुछ के पार्टनर अगर उन किसी से मैरिज हो चुकी है, अगर आप दोनों में बेपनाह प्यार था और आप दोनों की मैरिज हो, आप आपके और मतलब आपके पार्टनर की किसी से मैरिज हो चुकी है, वो रिश्ता बहुत ही टॉक्सिक है जहाँ ये खुश नहीं है, ठीक है, और आपको छोड़कर किसी और के पास गए तो ये ये तो समझिए कि मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी हो गई, लेकिन कहीं ना कहीं उनके दिल और दिमाग में उनके लाइफ में सिर्फ़ आपके लिए जगह है। लेकिन ये कहीं ना कहीं पेरेंट्स अभी फाइट कर रहे हैं कि उन्होंने उनकी लाइफ को बर्बाद किया है, मैं खुश नहीं हूँ। ये मेल भी हो सकते हैं और फीमेल भी हो सकते हैं। अगर ये पहले से मैरिड है, इनकी फैमिली, इनके बच्चे हैं, जहाँ कहीं ना कहीं फाइटिंग झगड़े चल रहे हैं, दोनों में डिस्टेंस चल रहा है, करियर के ऊपर फोकस कर रहे हैं और जॉय लाना चाहते हैं, और ये जॉय आपके साथ होना चाहिए ये सोच रहे हैं, लेकिन ये कहीं से निकलना चाहते हैं और आपको सारी खुशियाँ देना चाहते हैं। अगर कांटेक्ट नहीं कर रहे हैं डियर, लगातार आपको स्पाई कर रहे हैं, आप सोशल मीडिया पे एक्टिव हो तो सोशल मीडिया पे अगर नहीं जानते हैं कि आप कहाँ हो क्या हो तो आपको ढूंढ रहे हैं, अगर जानते हैं तो सोशल मीडिया पे आपको स्पाई कर रहे हैं, आपके फोटो देखना, आपको चेक करना, अगर कहीं आप बातचीत करते हो, इंस्टाग्राम है, कहीं भी कुछ है, आपको फॉलो कर रहे हैं, आपके स्टेटस को देखना, आपके कमेंट को देखना, पढ़ना, तो अंदर से ये पर्सन जल भी रहा है। और कहीं ना कहीं अगर आप इग्नोर कर रहे हो डियर इस पर्सन को, सुनिए, कहीं आप इस पर्सन को इग्नोर कर रहे हो, उनकी सिचुएशन को नहीं समझ पा रहे हो, अगर बातचीत भी हुई है फिर भी खुद को ये पर्सन कंट्रोल कर रहे हैं बात करने के बाद भी, तो ये कहना चाहते हैं आपसे कि अगर आपने उनको भाव नहीं दिया तो उनके अंदर दर्द हो रहा है। उन्हें लग रहा है कि अगर आप मैरिड हो तो अपने लाइफ में फैमिली के साथ खुश हो, आप लाइफ में आगे बढ़ गए, अगर नहीं है तो कोई आपके लाइफ में दूसरा आ गया है। लेकिन ये दर्द पेन में कहना चाहते हैं कि तेरी गलियों में ना रखेंगे कदम आज के बाद, लेकिन ये दिल से नहीं करें, ये दर्द और पेन से कह रहे हैं। तू मेरा मिलना समझ लेना एक सपना था, ठीक है डियर। तो ये पर्सन की एनर्जी इस तरह आ, हो सकता है वो लगातार कोशिश कर रहे हैं कुछ व्यूअर्स के पार्टनर, और आप बदल गए हो, आप उन पर बिलीव नहीं कर पा रहे हो, आप कमिटमेंट मांग रहे हो, पेरेंट्स को मनाने को कह रहे हो, लेकिन ये आपको कहना चाहते हैं कि आपके लिए सब कुछ करेंगे, फाइट कर रहे हैं, थोड़ा सा समय और वक्त दे दीजिए। समय और वक्त इनको सपोर्ट नहीं कर रहा क्योंकि फाइनेंशियली भी कहीं ना बहुत टेंशन में है, रिस्पॉन्सिबिलिटी है। यहाँ पे हो सकता है पेरेंट्स के अलावा इनके छोटे भाई बहन का हो, बड़े भाई बहन का हो, मैरिड बहन भाई हो, कोई, लेकिन इनके ऊपर रिस्पॉन्सिबिलिटी है। लेकिन ये कहना चाहते हैं कमिटमेंट को लेकर आप अगर फाइट कर रहे हो तो ये कहना चाहते हैं अगर टॉक्सिक रिलेशनशिप में है तो वहाँ से निकलेंगे, लीगल इशू चल रहा है तो ये फाइट करेंगे और आपकी तरफ बढ़ेंगे, क्योंकि आपके लिए ही पैशनेट है और आपको ही गले लगाना चाहते हैं। तो आपके लिए यहाँ से गाइडेंस ले लेती हूँ डियर।
आपके लिए गाइडेंस क्या आ रहा है? तेरी गलियों में ना रखेंगे कदम, आज के बाद तेरे मिलने को ना आएँगे सनम, आज के बाद तेरी गलियों में। देखिए डियर, आपके लाइफ में न्यू स्टार्ट न्यू बिगिनिंग होने वाली है, ठीक है। आपको होप नहीं खोना है, आपकी विश जरूर पूरी होगी। अगर आप निगेटिव थिंकिंग में हो, अगर आप निगेटिविटी को let go नहीं कर रहे हो, तो यूनिवर्स एंजल्स कहना चाहते हैं आपके लाइफ में न्यू स्टार्ट होने वाला है और न्यू बिगिनिंग होने वाली, लेकिन अपने होप को खोना नहीं है, आपकी विश पूरी होगी। लेकिन मेरे कुछ व्यूअर्स, आप उसी साइकिल को रिपीट कर रहे हो, इसलिए आपके लाइफ में कुछ चीजें हैं जो आते आते रुक जा रही है, ठीक है। वहाँ पे आपको ग्रेटिट्यूड शो करा, मिरेकल्स देखिए आपके लाइफ में मिरेकल्स होने वाला है, ठीक है। जॉय आ रही है, अबंडेंस आ रहा है, आपके पार्टनर आपसे माफी मांग रहे हैं, वो आपसे मिलने आ रहे हैं, कॉल मैसेज आ रहा है, मतलब कि कुछ आपने नहीं सोचा था उम्मीद से बढ़कर होने वाला है। लेकिन थोड़ा निगेटिव थिंकिंग को, थोड़ा अपने पुराने पैटर्न्स को अलग करें। गॉसिप डियर, यहाँ पे आपकी गॉसिप हो रही है, ठीक है, या थर्ड पार्टी से रिलेटेड, या आपके फ्रेंड सर्किल में हो, या आसपास हो, या सोसाइटी हो, या फ्रेंड सर्किल हो, कोई भी हो, या आपके पार्टनर के लाइफ में कोई थर्ड पार्टी है, पेरेंट्स है, या ये मैरिड है, आपकी गॉसिप हो रही है, ऑफिस हो, वहाँ भी आपकी गॉसिप हो रही है, यहाँ से आपको बचना है और यहाँ पे किसी के बारे में कुछ नहीं बोलना है, ना किसी से जज करना है। तो गॉसिप जो हो रही है, ऐसा नहीं है कि एकदम से बुरा ही गॉसिप हो रही है, कुछ अच्छा भी हो रहा होगा, ठीक है। आप आगे बढ़ रहे हो ना, मैनिफेस्ट, आपको मैनिफेस्ट करना है, ठीक है। और गुड न्यूज आप लोग के लाइफ में आ रहा है, ठीक है। आप लोग के लाइफ में गुड न्यूज आ रहा है। आप अपने देखिए जो निगेटिव थिंकिंग में है वही मतलब पैटर्न्स को बार बार रिपीट कर रहे हो, उससे आपको निकलना है। आप मिरेकल्स को नहीं देख पा रहे हो, आपको मिरेकल्स के ऊपर फोकस करना है, तभी आपकी विश पूरी होगी। क्योंकि हर वक्त आपके लाइफ में देख रहे हो न्यू स्टार्ट न्यू बिगिनिंग हो रही है, लेकिन किसी सिचुएशन, सिचुएशन में आप स्टक हो जाते हो और वो चीज को आप खो देते हो। लेकिन आपको मैनिफेस्टेशन करते रहना है, क्योंकि आपके रास्ते में गुड न्यूज आ रहा है। तो आपको पॉजिटिव रहना है कि बहुत लोग को हो सकता है आपके पार्टनर गुड न्यूज के लिए तैयार हो, आपके लाइफ में चेंजेस लाने वाले हों, या जॉब या करियर को लेकर कुछ बड़ा गुड न्यूज मिलने वाला है। तो अपने थॉट्स को पॉजिटिव रहें, मैनिफेस्टेशन करते रहना है, गॉसिप से बचना है, मिरेकल्स आपके लाइफ में आ रहा, होप को नहीं खोना है। होप खो दोगे तो विश को खो दोगे। तो कुछ विश पूरी होने वाली है, न्यू स्टार्ट होने वाला है, न्यू बिगिनिंग होने वाली है, गुड न्यूज मिलने वाला है। तो यहाँ पे सिर्फ आपको पॉजिटिव रहना है और अपने लाइफ में आगे बढ़ना है। जो जहाँ पे कुछ ऐसी बातें होती उनके बारे में सोचना नहीं है, वहाँ से कट के रहना है। कुछ लोग ऐसे होते हैं कि आपके लाइफ में चेंजेस को देख के बहुत लोग जलते हैं, मिरेकल्स को देखकर जलते हैं, आपकी पर्सनालिटी, आपके जॉब, आपके करियर, आपकी खूबसूरती, आपके लाइफ स्टाइल से भी लोग जलते हैं। तो यहाँ उस वजह से भी गॉसिप होती है, जिस वजह से कहीं ना कहीं फाइटिंग भी होती है। तो फाइटिंग से बचना है, गॉसिप से बचना है, मिरेकल्स पे ध्यान देना है, मैनिफेस्टेशन करना है, अपनी विश पर ज्यादा फोकस करना है, क्योंकि new start, new beginning, commitment, good news, miracles, wish पूरी होने वाली है। तो यहाँ पे आपको पॉजिटिव रहना है, लेकिन खुद को बिल्कुल बैलेंस बनाकर रखना है डियर, ठीक है।
तो चलिए, ये थी आपके पार्टनर की ट्रू फीलिंग्स, उनकी करेंट एनर्जी। वीडियो अच्छी लगे तो जरूर लाइक शेयर कमेंट करें। Thank you so much and God bless you.